Delhi University छात्र संघ चुनावों के लिए छात्र संगठनों ने अपनी तैयारियाँ शुरू कर दी हैं। इसी बीच हमारे साथ बातचीत करने के लिए हैं varun chaudhary, NSUI के राष्ट्रीय अध्यक्ष। तो वरुण, बड़ी जंग है Delhi University की, देखा जाता है हमेशा जो मुकाबला अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद और national students union of India में ही देखा जाता है। तो इस बार ऐसे कौन से बड़े मुद्दे हैं जो NSUI विद्यार्थियों के बीच लेकर जाएगी?
देखिए, किस तरीके से बार बार आपने पेपर लीक की घटनाएँ इस देश में देखी, नौकरी की समस्या आप लोगों ने देखी, और ख़ास तौर पर मैं Delhi University की बात करूँ तो जब से new education policy आई है उसके आने के बाद किस तरीके से फ़ीस में एक बड़ा इंक्रीज़ आपने देखा गया होगा। तो हमारी ये जो DU बचाओ एक कैंपेन भी चालू हो गया कि सेव DU, कि कॉलेजेस की फ़ीस कम करी जाए। मुझे अभी भी याद है 2012 में जब मैं DU में पढ़ता था, छात्र संघ का सचिव भी था, तो किस तरीके से पाँच दस रुपये फ़ीस हुआ करती थी, आज फ़ीस पचास हज़ार से लेकर एक लाख तक पहुँच गई है। तो फ़ीस को लेकर एक बड़ा मुद्दा है। दूसरा, आपने देखा होगा Delhi University के अंदर लगभग 2000 टीचर्स की नियुक्तियाँ हुई हैं पिछले सालों में। उसमें देखा गया कि ABVP के जो पदाधिकारी हैं उनको नौकरियां दी गई और सारे नियम कानून, सारे नॉर्म्स को ताक पर रखकर, सारी एजुकेशन क्वालिटी को, बैकग्राउंड को इन, मतलब इग्नोर कर कर उनकी नियुक्तियाँ करी गई। और उन नियुक्तियों के कारण क्या हो रहा है Delhi University के अंदर, Delhi University का जो शिक्षा का स्तर है वो गिर रहा है, गिराया जा रहा है। तो हमने नियुक्तियों के भी खिलाफ करा गया कि किस तरीके से ABVP के पदाधिकारी जिनकी डिग्री तक पे सवाल खड़े हो रहे थे, जिनके पूरा एजुकेशन बैकग्राउंड पर सवाल खड़े हो रहे थे, उनको उन्होंने प्रोफेसर बना दिया। अगर इस तरीके से DU में सब चलता रहेगा तो DU एक पूरी दुनिया में एक one of the famous university है, उसका स्तर गिराने का प्रयास बार बार आरएसएस ABVP करती आई है। तो हमने नियुक्तियों के खिलाफ करा है और new education policy का हम पूरा विरोध करते हैं कि पूरी पॉलिसी ने DU में कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम को और ख़राब करा गया है और छात्रों पर बोझ बड़ा करा गया है। और आप देखेंगे किस तरीके से पहले DU में प्लेसमेंट्स हुआ करती थी, jobs प्लेसमेंट बहुत अच्छी हुआ करती थी, वो अब आज देखिए पिछले दस साल में DU की हालत ये हो गई है कि प्लेसमेंट तो छोड़िए, बच्चे के अंदर वो विश्वास ही ख़त्म हो गया कि उसे ग्रेजुएशन करके मास्टर्स करके नौकरी मिलेगी। तो तीन चार बड़े इशूज़ हैं। हॉस्टल्स को लेके हमने बार बार मांग करते आए हैं और किस तरीके से ABVP ने DU के अंदर गुंडागर्दी करी हुई है। आप लोगों ने पिछले साल में देखा होगा टीचर्स के साथ किस तरीके से गाली गलौज के वीडियो सामने आए, हमारे जो छात्र संघ के पदाधिकारी थे और हमारे जो लोग थे उन पर किस तरीके से झूठी एफ I R करी गई, उनके साथ मारपीट तक करी गई और DU के एटमोसफेयर को ख़राब करने का प्रयास करा गया। तो हमने एक कैंपेन भी लॉन्च करा है सेव DU, इन सब मुद्दों को लेकर। और ख़ास तौर पर एक चीज़ और इन लोगों ने करी कि बार बार जो O B C S C S C students हैं उनकी स्कॉलरशिप को लेकर भी और जो एडमिशन प्रोसेस में उनकी सीट रिजर्व थी, घुमा फिरा कर ऐसी चीज़ करना चाहते हैं कि S C S T O B C students की जो सीट्स को छीनना चाहते हैं, उनको बार बार जनरल कैटेगरी में करने के बार बार प्रयास करते हैं। तो उसको लेकर भी हमारी एक बड़ी संघर्ष और हमारी फाइट जारी है। तो ये तमाम मुद्दे हैं और भी कई मुद्दे हैं, तो इसको लेकर हम बच्चों छात्रों के बीच में जाएंगे। और मुझे इस बार उम्मीद है कि NSUI चार की चार सीट जीतेगी और DU के अंदर DU को बचाने का काम करेगी।
वरुण, पिछले एक दशक में देखा गया कि जो ये डूसू की लड़ाई थी, इसमें आठ बार अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद जीतता है, तीन बार जो है पैनल पर देखा जाता है कि NSUI की जीत होती है। तो ये एक बहुत लंबा आप समझिए फ़र्क है, तो इसको कैसे NSUI दूर करेगा आने वाले वक्त?
देखिए, जिस तरीके से राहुल गांधी जी ने भी बार बार छात्रों के मुद्दे उठाए और बार बार NSUI भी छात्रों के बीच में रही, पीछे आपने नीट के प्रोटेस्ट देखे, वो सब देखे, इसके बाद NSUI के अंदर छात्रों को विश्वास मिला कि हमारे लिए लड़ाई बार बार सड़कों से लेके संसद के बाहर तक NSUI लड़ सकती है। तो मुझे इस बार उम्मीद भी है और यकीन भी है कि DU के अंदर हम चार जीरो से जीतेंगे। हाँ, ये आपको देखने को मिलेगा, अभी से ही पुलिस का प्रयोग करना शुरू हो गया है, DU एडमिनिस्ट्रेशन अभी से ही हमारे छात्रों के जो हमारे एक्टिविस्ट हैं उन पर आरोप लगाने शुरू हो गए हैं। तो कहीं ना कहीं ये धन का प्रयोग करते हैं, अपने एडमिशन का प्रयोग करते हैं, पर हम इनसे लड़ेंगे और हम चार जीरो से जीत कर परचम, जो मेरे टाइम पे साढ़े तीन सीट जीती थी NSUI 2012 में, तो मेरा इस बार पूरा प्रयास रहेगा कि साढ़े तीन का जो हमारा आंकड़ा था उसको मैं चार में तब्दील करूँ।
इसी बीच 2024 के लोकसभा चुनाव में देखा गया कैसे एक इंडिया अलायंस बनता है कांग्रेस के साथ, जो अन्य और जो विपक्षी दल हैं वो इकट्ठे इकट्ठे होकर चुनाव लड़ते हैं और उसका कहीं ना कहीं जो परिणाम देखा गया कि सीटों में वृद्धि भी होती है कांग्रेस की। कुछ ऐसा प्लान Student Union के चुनावों में है और पार्टियों के स्टूडेंट संगठनों के साथ मिलकर लड़ने
देखिए, हमें तमाम जो छात्र संगठन है ABVP के अलावा वो हमसे बार बार आए, हमसे प्रयास भी करा अलायंस का, लेकिन मेरा मानना ये था कि NSUI सबसे बड़ी पार्टी है छात्र संगठनों में पूरे देश में। तो हमने कहा कि DU के अंदर तो अगर और पार्टियां वास्तव में चाहती हैं कि ABVP को कैंपस से निकाला जाए और DU को बचाया जाए, तो उन्हें अनकंडीशनल हमें सपोर्ट करना चाहिए। अगर वो ये नहीं करते हैं तो कहीं ना कहीं मैं मानता हूँ एबी से मिले हुए हैं, ABVP से मिले हुए हैं कि सबको पता है कि NSUI लगभग सारे कॉलेज में हमारी यूनिट है, हमारे पास कैंडिडेट ज़्यादा मजबूत हैं, जिनकी ज़्यादा विजिबिलिटी है कैंपस में, जो ज़्यादा छात्रों के बीच में रहते हैं। तो अलायंस तो हम किसी भी सीट पर नहीं करने वाले हैं, हम चारों सीटों पर चुनाव लड़ेंगे और अगर कोई संगठन हमें अनकंडीशनल सपोर्ट देता है उसके लिए मैं सबका वेलकम करता हूँ।
तो ये थे हमारे साथ varun chaudhary, राष्ट्रीय अध्यक्ष NSUI, जिन्होंने हमसे बातचीत करते हुए बताया कि इस बार जो डूसू चुनावों में विद्यार्थियों में किन बड़े मुद्दों पर जो कांग्रेस का छात्र संगठन है वो चुनाव लड़ेगा और साथ ही जो आने वाले समय में कुछ अलायंस की बातें हैं और और भी जो Student Union से जुड़ी हुई बातें हैं उन पर भी उन्होंने बातचीत की। कैमरामैन प्रदीप गुप्ता के साथ अनमोल बाली की दिल्ली से रिपोर्ट।